GyanNiti के आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि lookup को कैसे यूज़ किया जाता है, lookup फॉर्मूले को, और उसके तहत मैं इस मार्कशीट को डायनेमिक बना दूंगा। इसमें क्या होगा, इसमें जो भी मार्कशीट आप देख रहे हैं, यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पे आप सिर्फ रोल नंबर लिखेंगे और अपने आप मार्क्स वगैरह सारा कुछ, नेम, डेट ऑफ बर्थ सब कुछ चेंज होगी। ठीक है, इसको कैसे बनाएंगे वो बताते हैं। ये पिछली वीडियो में मैंने मार्कशीट एक बनाई थी, बना चुका था मैंने, और आप इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उसको देख लीजिएगा, पहले ही मिल जाएगा लिंक। यहाँ पे क्या था, हम सिर्फ नंबर्स डाल रहे थे और यहाँ पर ग्रैंड टोटल हो रहा था, रिजल्ट हो रहा था और परसेंटेज आ रही थी। बाकी जो नेम्स वगैरह हैं ये सब चेंज नहीं हो रहा था, और एक ग्रेड का ऑप्शन भी यहाँ पर नहीं था। हम यहाँ पर ग्रेड का ऑप्शन भी लगाने वाले हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो हम एक ग्रेड का ऑप्शन लगा देंगे। ग्रेड में क्या होगा, यहाँ पर से जब भी आपने ग्रेडिंग सिस्टम सुना होगा कि ग्रेडिंग सिस्टम किस तरह से काम करता है, बस वो ही है यहाँ पर। ठीक है, और आप देख रहे हैं ये जिस तरीके का है, यहाँ पर हम थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा हो गया है, यहाँ पर से आकर के इसको फॉर्मेट पेंटर से ठीक कर देंगे। ओके, एंड यहाँ पर से अब इसमें आपको करना क्या है, ग्रेड्स लगाएंगे। इसको आप एरर को इग्नोर कर दीजिएगा क्योंकि सही में कोई एरर नहीं है। ठीक है, अब हमें करना क्या है, ये जो आप देख रहे हैं पूरा हिस्सा, यहाँ पर हम एक बार थिक बॉर्डर और लगा देते हैं। ठीक है, थिक बॉर्डर हट गया है वहाँ से थोड़ा सा, और हमें एक न्यू शीट क्रिएट करनी है। शीट में क्या होगा, यहाँ हम लिख देते हैं पहले ग्रेड। ठीक है, ये हम बाद में देख लेंगे, बट अभी हमें एक न्यू शीट क्रिएट करनी पड़ेगी जिसमें हम सारा डाटाबेस जो है वो रखेंगे। एक्चुअली में जो डाटाबेस है वो यहाँ पर आएगा किसका, student name, father name, date of birth and class. ठीक है, ये, और उसके बाद इन सब के हिंदी वगैरह मतलब मार्क्स कितने आए हैं वो, ठीक है, वो सब। चलिए इसको फास्ट करते हैं।
चलिए फास्ट तो हमने इतना कर दिया है, आप देख सकते हैं। आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ जो आप देख रहे हैं इसको 3 को ही मैं कर दे रहा हूँ क्योंकि मैं बार बार अभी नहीं कर रहा हूँ। और यहाँ पे जो मार्क्स हैं वो डमी आएंगे। यहाँ पे is equal to RAND and bracket open and close and उसको गुना करना है 100 से, ठीक है। और इसको यहाँ पर से मैं ड्रैग इस तरह से कर रहा हूँ। एक्चुअली में है कि ये नंबर्स ही हैं और इनमें से आप क्या कर सकते हैं, जब भी आप डबल क्लिक करके बाहर निकलेंगे तो नंबर्स जो हैं अपने आप चेंज हो जाएंगे। यहाँ से मैं इसके 0 हटा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए, ठीक है। आप देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ, बाहर आ रहा हूँ तो बार बार नंबर चेंज हो रहे हैं। आप इस तरह से इसको समझ सकते हैं। बट हमें क्या करना है, हमें एक राउंड का फॉर्मूला लगाना है, ठीक है। राउंड जो होगा सबको एक मतलब कि सम कर देगा, मतलब कि आप देखिए क्या होता है। यहाँ पर से मैं हिंदी वाले मार्क्स को ले रहा हूँ, क्लास को नहीं, ओके। एंड इसके बाद यहाँ कर देता हूँ 0, मतलब पॉइंट के बाद कुछ भी नहीं आना चाहिए, 0 होना चाहिए, ठीक है। और उसके बाद इसने यहाँ पर कर दिया इसको राउंड ऑफ, ठीक है। आपको मैं दिखाता हूँ, इसके दोबारा 0 बढ़ा देता हूँ। देखिए यहाँ पे कुछ नहीं आया, बाकी वहाँ पे पॉइंट के बाद भी नंबर्स थे, ठीक है। यहाँ पर कुछ भी नंबर्स नहीं है और ये बार बार चेंज होंगे मुझे पता है। और इसको अभी मैंने सारे रो कर लिए और 6 कॉलम में कर लिया, ठीक है। अब हमें करना क्या है, इसको कॉपी करना है, ओके। कॉपी करने के बाद अब हम यहाँ पर आकर के इसको पेस्ट स्पेशल करेंगे, डिलीट नहीं करना, ठीक है। राइट क्लिक एंड इस वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद इसके जितने भी ज़ीरो हैं वो सारे के सारे ज़ीरो ही रहेंगे, फालतू कोई मार्क्स नहीं, मतलब नहीं रहेगा दशमलव के बाद, ठीक है। और ये जो है अब एकदम प्रॉपरली काम करेगा। ये तरीका अच्छा है आपको अगर डमी मार्क्स चाहिए, कुछ नंबर्स चाहिए तो, ठीक है। आप इसके ऊपर वाले हिस्से को, हेड को थोड़ा सा डार्क कर लेते हैं हम अपनी थीम के हिसाब से, जैसा हमें करना है वो मैंने यहाँ पर कर दिया, ठीक है। अब हमें करना क्या है, जैसे ये बहुत ही सिंपल सा था ये शीट बनाना, बाकी आप इसको बना सकते हैं बहुत ही आसानी से, 2-3 के ही रो ही में ही बना करके आप इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद हम यहाँ पर आकर के इसको कर देंगे टोटल। टोटल करने के बाद इसमें हम लगाएंगे is equal to सम का फॉर्मूला। सम जो होगा वो क्या करेगा, ये जितने भी मार्क्स हैं इन सभी को सम करेगा इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर हो गया ये। और इसी तरह से हम इसको ड्रैग कर देंगे। ड्रैग करने के बाद ये पूरा का पूरा आपको प्रॉपरली दिखेगा।
अब हमें करना क्या है, ये तो हमने कर दिया। इसको थोड़ा सा कलर में चेंज कर रहा हूँ जिससे ताकि आपको जो सब्जेक्ट्स हैं वो अलग डिफरेंट समझ में आ जाए और बाकी जो डिटेल्स हैं वो अलग। और इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं रोल नंबर, इसी को आपको डालना पड़ेगा और बाकी सारा कुछ अपने आप डाटा लेगा। ठीक है, आप देखिए इसको मैं किस तरह से कर रहा हूँ। यहाँ पर आने के बाद थिक बॉर्डर मैंने दे दिया ताकि हमें समझ आ जाए। और इसके बाद इसकी ग्रिड लाइंस हटा देते हैं, बाकी जगह पे ग्रिड लाइंस नहीं रहेगी, सिर्फ वहीं पे रहेगी। ओके, और इसके बाद यहाँ पर आते हैं, इन सबको डिलीट कर देते हैं। ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पे हम लिख देते हैं रोल नंबर, क्योंकि सिर्फ रोल नंबर हमें डालना होगा। और अभी हम डमी एक रोल नंबर डाल देंगे जो होगा 1, कुछ भी डाल लीजिएगा, कोई बात नहीं है। ठीक है, मर्ज हटा लेते हैं एक बार हम, जिससे क्या होगा ये थोड़ा बहुत ठीक सा हो जाए, क्योंकि अभी थोड़ा ऑड लग रहा है। यहाँ पे हमने 1 डाल दिया और इसके बाद हमने यहाँ पर 1 डाला है और इसके बाद यहाँ पर आकर के हम इसको कर देते हैं फादर्स नेम। ठीक है, फादर्स नेम इम्पॉर्टेंट है, मर्जी है आपकी, उस शीट में हमने लिखा है तो यहाँ पे भी यूज़ करेंगे। यहाँ से क्लास हटा के मैं सेशन लिख देता हूँ। और यहाँ पर अब देखिए अच्छे तरीके से हो गया ये। अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर एक क्लास का ऑप्शन बन जाए तो आप यहाँ पे बना लीजिएगा, और अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप इसको अलग ही जगह पे लिख दीजिएगा जिससे वो अच्छा दिखे। ठीक है ना। और इसके बाद हम यहाँ पर आकर के फादर्स नेम को भी मर्ज करना चाहें तो कर सकते हैं इस तरह से। और यहाँ हम क्लास लगा देंगे और यहाँ पर से हमने इसको कर लिया अच्छे तरीके से प्रॉपरली। और इन मार्क्स को भी हम डिलीट कर देते हैं, प्रैक्टिकल को भी। ठीक है, प्रैक्टिकल का मैंने यहाँ पे सिर्फ कॉलम बनाया है, आपकी मर्जी है आप लगाना चाहते हैं प्रैक्टिकल का भी तो एक और रो बना लीजिएगा, मैं नहीं बनाऊंगा। ठीक है, आपकी मर्जी है, बाकी मैं बना नहीं रहा हूँ, आप सोशल साइंस के ही साइड में बना सकते हैं जिससे वो उसको कॉल कर लें। ठीक है, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा बनाने पड़ेंगे क्योंकि हर रो के लिए आपको बनाना पड़ जाएगा। अब मैं lookup लगा रहा हूँ is equal to and इसके बाद इस एरिया को सिलेक्ट किया, इस शीट में आकर के इस पूरे हिस्से को सिलेक्ट किया एंड then मैं नेम को सिलेक्ट करूँगा। ठीक है, जो नेम है, ठीक है, स्टूडेंट नेम जो आप देख रहे हैं ये, एंड एंटर। अब देखिए क्या हुआ, यहाँ पे फादर्स नेम में राम आ गया, मतलब स्टूडेंट का नेम आ गया।
इन सबको मैं थोड़ा अच्छा कर रहा हूँ, मतलब lookup का फॉर्मूला आपको बताया मैंने किस तरह से यूज़ होगा, और कोई इसका ज़रूरी नहीं है, मैंने सिर्फ एक एग्जाम्पल के लिए आपको दिखाया था। आप चाहें तो यहाँ पर एक और रो बना सकते हैं, कंट्रोल प्लस से बनती है, और इसके बाद यहाँ पर आप इस तरह से इन सबको कर सकते हैं। और बोल्ड इसको भी हम कर देते हैं थोड़ा सा, इसको भी हम बोल्ड कर लेते हैं थोड़ा सा। हम यहाँ से क्लास हटा रहे हैं क्योंकि वो थोड़ा ऑड लग रहा है, बाकी आपकी मर्जी, आप लगाना चाहते हैं तो नहीं। मैं उसको ऊपर लगा दूंगा क्लास को। इस तरह से मैंने इसको यहाँ पर कर दिया, इसको यहाँ पर से मैंने राइट अलाइन लेफ्ट अलाइन कर दिया, मर्ज हटा रहा हूँ। और इसके बाद यहाँ पर इन दोनों को छोड़ सकते हैं आप। यहाँ पे नेम आएगा, ओके, नेम के लिए is equal to lookup and tab, and इस एरिया को कॉमा सिलेक्ट करके सेल को एंड पूरे एरिया को सिलेक्ट कर लीजिएगा। देखिएगा मैंने ऊपर से सिलेक्ट किया है, ठीक है ना, ऊपर से। एंड उसके बाद student name and then enter, bracket बंद कीजिए या ना कीजिए, अपने आप काम करेगा अभी ये, ठीक है। और इसके बाद आप इसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ पर ये जो नाम है अब डायनेमिक आ रहा है, अगर आप रोल नंबर चेंज करेंगे तो दूसरे रोल नंबर का नाम जो है वो आ जाएगा। फादर्स नेम है, इसको भी हम यहाँ पे वही चीज़ लगाने वाले हैं, is equal to lookup. Lookup लगाने के बाद हम क्या करेंगे, रोल नंबर को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा करेंगे और लगाएंगे, और इसके बाद एरिया को सिलेक्ट करेंगे जहाँ पे हमारा डाटा है, फिर कॉमा लगाएंगे, और किस चीज़ को लगाना है हमें, फादर्स नेम को, तो फादर्स नेम को सिलेक्ट करेंगे। तो देखिए फादर्स नेम भी आ गया। इसके बाद हम दोबारा से lookup का फॉर्मूला लगाएंगे, यहाँ पर रोल नंबर को सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे इस तरह से, और इसके बाद कॉमा एंड फिर date of birth and enter, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ पर से फॉर्मेट पेंटर से हम इसको सबको सही कर सकते हैं, अगर आपको करना है तो आप कर लीजिएगा, like this, and then do it all border. All border की आपको ज़रूरत है यहाँ पर, अगर आप नहीं लगाएंगे तो बेकार लगेगा शीट, ठीक है ना, और इसीलिए मैं इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। अब ये अच्छी तरीके से बन गया, और अब हम इसमें यहाँ पर एक क्लास का ऑप्शन यहीं पर लगा देंगे, जिससे क्या होगा, क्लास जो है यहीं पे आपको दिखेगी, ठीक है। क्लास क्योंकि हमने नहीं लगाया था और क्लास हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो हम यहाँ पे लगा रहे हैं, आपकी मर्जी है।
Class and enter. Okay, तो इस तरह से ये जो है क्लास भी आ गई। मैंने सारे 9th class लिखे हैं इसीलिए वो 9th आ रहा है। अगर क्लास चेंज होगी तो वो सब भी आप देखेंगे तो अच्छे तरीके से दिखेगा। फॉर्मेट पेंटर से आप इसको उसको भी कर दीजिए। और इसके बाद हम आते हैं मार्क्स पे। मार्क्स में is equal to lookup का फॉर्मूला आपको समझ आ गया होगा, ये लगाएंगे और इसके बाद रोल नंबर को सिलेक्ट करेंगे, कॉमा कर लगाएंगे, फिर अपनी पूरी शीट को सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करने के बाद हमें हिंदी के चाहिए तो हिंदी को सिलेक्ट करेंगे एंड एंटर। अगर हमें इंग्लिश करना होता तो इंग्लिश वाली कॉलम को सिलेक्ट करते। देखिए कैसे, यहाँ पर मैं जैसे अभी रोल नंबर चेंज कर रहा हूँ तो वो अपने आप चेंज हो रहा है। ठीक है, मोहन आ गया। अब चलिए हम इसको इंग्लिश पे लगाते हैं। ठीक है, लुकअप, इसके बाद रोल नंबर सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर आएंगे, इस एरिया को सिलेक्ट कर लेंगे, इसके बाद हम इंग्लिश को सिलेक्ट कर लेंगे एंड एंटर। ओके, तो इस तरह से ये हो गया। आप इसमें ड्रैग नहीं कर सकते, अगर आप करेंगे तो वो सारी शीट्स जो है वो भी ड्रैग होंगी और काम नहीं बनेगा, इसीलिए यहाँ पर ड्रैग का ऑप्शन काम नहीं करने वाला। तो आप देख सकते हैं अगर करें तो यहाँ पर इसको और इसके बाद एंटर। इसी तरह से साइंस में भी is equal to lookup, lookup लगाने के बाद एरिया को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर आना है, यहाँ पर आने के बाद इस एरिया को सिलेक्ट करना है, साइंस को सिलेक्ट करना है एंड एंटर। प्रैक्टिकल जो है मैं यहाँ पे नहीं लगा रहा हूँ, आप लगाना चाहते हैं तो लगा लीजिएगा, क्योंकि प्रैक्टिकल के लिए भी आपको सारी शीट मतलब कि उतने ही कॉलम्स जो है बनाने पड़ेंगे, क्योंकि सारे के प्रैक्टिकल्स जो हैं बनाना फिर कंपलसरी होगा। ओके, तो मैंने इसीलिए इस वीडियो को कंप्रेस किया है जितना ज़्यादा हो सके, ताकि आप इसको पूरा समझ सकें, इसीलिए। और ये सिर्फ और सिर्फ एक समझाने के मकसद से है। ओके, और यहाँ पर आप देखिए एरिया को सिलेक्ट किया, संस्कृत एंड then okay. ये जो है यहाँ पर पास आ रहा है बट कुछ, और ये देखिए ये हम ऊपर वाले को देख रहे हैं। ठीक है, ऊपर वाले को नहीं देखना, यहाँ पर आएंगे आप तो ठीक है, आपने क्योंकि रो नंबर जो है रोल नंबर सेकंड सिलेक्ट कर रहा है, तो आप यहाँ पर आकर के फाइंड मत कीजिएगा कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है, क्योंकि हमने रोल नंबर जो है 2 कर दिया था पहले ही। ओके, तो आप इस बात को समझ जाएंगे। यहाँ पे आएंगे तो देखिए 374 ही है, और इस तरह से जो है रोल नंबर यहाँ पे आप 1 करेंगे तो देखिए फेल है। ठीक है, वैसे फेल तो होने ही है क्योंकि मैंने जो है डमी मार्क्स लगा रखे हैं।
ओके, और इसके बाद यहाँ पर आते हैं इक्वल टू if, इसके बाद इस एरिया को सिलेक्ट करना है। Okay, and less than and equal to आपको लगाना है 29 एंड उसके बाद यहाँ पर आकर के आपको कॉमा, यहाँ पर आकर के इन्वर्टेड कॉमा में एफ एंड उसके बाद कॉमा। अब आपको यहाँ पर नहीं आना है, यहाँ पर आकर के फॉर्मूला बार में if area को ही सिलेक्ट करना है इफ तक और कॉपी करना है, इक्वल टू मत कीजिएगा। ओके, और उसके बाद इसको हमने यहाँ पर पेस्ट किया और यहाँ पर हम करते हैं इसे 39 एंड इसको करते हैं ई। ओके, फिर दोबारा से पेस्ट कीजिए, उसके बाद यहाँ पर कर दीजिए इसको 49, ठीक है ना, 49 करना ज़रूरी है। और उसके बाद यहाँ पर हम कर देते हैं इसको डी और इसके बाद दोबारा पेस्ट करते हैं, यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं, यहाँ पर हमें चेंज करना है सी, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आकर के इसको कर देते हैं 59 एंड दोबारा से पेस्ट करना है आपको और इसके बाद यहाँ पर आकर के लिखना है 59 एंड इसके बाद यहाँ पर आकर के मतलब कि बी कैपिटल में लिखिए या फिर वो लोअर केस में, ठीक है, आपकी मर्जी है। इसके बाद हम यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर लिख देते हैं 79 और इसके बाद इसको करते हैं B+, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आते हैं और इसके बाद दोबारा से उसी चीज़ को पेस्ट करेंगे और इसके बाद यहाँ पर इसको कर देते हैं हम 89 और इसके बाद यहाँ करते हैं ए और इसके बाद यहाँ दोबारा आते हैं और इसके बाद यहाँ पेस्ट करते हैं इसको और सॉरी कॉपी हट गया है शायद, ओके कॉपी करते हैं और यहाँ पे आकर के दोबारा से एरिया को सिलेक्ट करते हैं, पेस्ट करते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पर जो आप देख रहे हैं ना इसको करते हैं 99 और इसके बाद यहाँ तक पे कर देते हैं A++, ठीक है ना। और इसके बाद हम यहाँ पर आते हैं और हम यहाँ पे लिख देते हैं कॉमा हटा रहे हैं और आपको ब्रैकेट जो है 8 ब्रैकेट क्लोज करनी है, 8 ध्यान रखिएगा। क्यों 8 क्यों करनी है आपको मैं बताता हूँ कि आखिर 8 ब्रैकेट क्यों क्लोज करने हैं। एक ब्रैकेट ओपन हुआ, सेकंड हुआ, थर्ड हुआ, फोर्थ हुआ, फिफ्थ हुआ, सिक्स्थ हुआ, सेवन्थ हुआ, एट्थ हुआ। तो अब 8 के 8 ब्रैकेट जो हैं वो क्लोज होंगे यहाँ पर, तो इसीलिए वो मैंने इसको लगाया है, ठीक है। और इसके बाद हम इसको ड्रैग कर सकते हैं, ये काम करेगा इस तरह से, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे ये दोनों फेल हुए हैं, तो अब मैं ये नहीं चाहता कि ये जो रिजल्ट है बेकार होए, तो मैं अभी इसको डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। इफ़ का फॉर्मूला जैसे हमने यहाँ पे लगाया है ग्रेडिंग सिस्टम में, ऐसे ही आपको यहाँ पे लगाना है, जिससे आप इसको समझ जाएंगे, ठीक है ना। तो इसीलिए आप उसको लगा लीजिएगा, लॉजिक थोड़ा अच्छा लगाना पड़ेगा आपको और उसके बाद वो जो है काम करेगा। तो इसीलिए मैंने वो सारा हटा दिया, परसेंटेज वगैरह सारा कुछ एकदम प्रॉपर काम कर रहा है। आप रोल नंबर चेंज करते हैं, सारा कुछ चेंज होता है। और इस तरह से बनती है automatic marksheet report card, जिसको आप समझ सकते हैं आसानी से।
तो इस तरह से हमने इस पूरी शीट को यहाँ पर बनाया है। तो आप समझ गए होंगे कि ये किस तरह से काम कर रहा है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और GyanNiti चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके। इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन में कोई प्रश्न हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। धन्यवाद। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा।